कहानी एक गुजरे वक्त की है, जब जंगल में एक प्यारी सी गिलहरी रहती थी। उसका नाम गिलु था। गिलु बहुत ही मस्तिष्कशील और शरारती थी। उसके साथ ही जानवर उसे आदर से गिलु बोलते थे। गिलु, तू हमेशा खुश क्यों रहती है? गिलु ने मुस्कुराते हुए कहा, मुझे जीवन को हर तरह से खुशी से जीना है, बस खुश रहने के लिए कोशिश करती हूँ। एक दिन गिलु के पास आया एक सुरमाया पेड़। उस पेड़ पर अनेक मिठासे फल थे, लेकिन वो ऊंचाइयों पर थे, जिन्हें पाने के लिए कोई विशेष प्रयास करना पड़ता था। गिलु ने उसे देखकर सोचा, मुझे भी इन फलों का स्वाद चखना है। गिलु ने माना कि यह काम कठिन हो सकता है, लेकिन उसने आत्मसमर्पण से अपने काम की शुरुआत की। उसने एक छोटी सी पात्री उठाई और उसे एक बड़े पत्ते के नीचे रख दिया। फिर उसने एक छोटे से पत्ते को उसी छोटी सी पात्री में रख दिया। गिलु ने यह काम बड़ी मेहनत से किया, लेकिन उसने हार नहीं मानी। जब गिलु ने अपने काम को पूरा किया तो उसने विश्राम करने का समय निकाला। उसने सोचा, मेहनत से पाया हुआ फल खाने में और भी स्वादिष्ट लगता है। गिलु ने कुछ दिनों तक ऐसे ही मेहनत करते हुए फलों का स्वाद चखा। दूसरे जानवर गिलु के संघर्ष को देखकर आश्चर्यचकित रह गए। उन्होंने गिलु से पूछा, गिलु, तुम इतनी मेहनत क्यों करती हो? गिलु ने मुस्कुराते हुए उत्तर दिया, मेहनत से ही सफलता मिलती है और सफलता से ही जीवन में खुशियाँ आती है। इसके बाद गिलु ने अपने दोस्तों को भी अपने साथ मेहनत करने के लिए प्रेरित किया। उन्होंने सिखाया कि अगर कोई अपने लक्ष्य के प्रति समर्पित हो तो वो हर मुश्किल को पार कर सकता है। इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि मेहनत और समर्पण से ही हम अपने लक्ष्यों को पूरा कर सकते हैं। हमें अगर सही दिशा में मेहनत करने का संकल्प हो तो हम किसी भी मुश्किल को पार कर सकते हैं और अपनी मंजिल को हासिल कर सकते हैं। इसी तरह से गिलु ने अपनी मेहनत और समर्पण से अपने लक्ष्य को पूरा किया और सबको यह सिखाया कि मेहनत से ही हम सफलता पा सकते हैं। मोरल, मेहनत और समर्पण से ही सफलता मिलती है।